बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। English level six PTB book. आज इसका लेसन सेवन है स्पोर्ट्स एंड sportsmanship. खेल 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 और खेल के दौरान आपका एक मुनासिब तर्ज़ अमल, एक मौजू रवैया जिसको आप माकूल पसंदी कहते हैं, खेल और उसकी माकूल पसंदी, यानी आपके अंदर मौजूनियत हो, किसी चीज़ पे बेजवाज़ लड़ना नहीं। <clears throat> इसके आ, सबसे पहले हम लेसन के लास्ट पेज पे ग्लॉसरी दी हुई है। ग्लॉसरी वर्ड्स मीनिंग इसके जो है वो हम करेंगे। चीट, वायलेट रूल्स और डिसऑनेस्टी यानी धोखा देना, धोखा, <clears throat> फाइनलाइज हतमी शक्ल, to settle on a particular plan और फार्मूला, मिस्टेक गलती, a wrong action arising from faulty judgement, ऐसा कोई गलत मिस्टेक जो गलत जजमेंट के नतीजे में कोई चीज़ सामने आए। नर्चर परवरिश करना, encourage to develop development of feeling, official सरकारी, रिलेटिंग टू एन ऑफिस और अ पोजीशन ऑफ अथॉरिटी यानी किसी सरकारी तौर से किसी अथॉरिटी की तरफ से कोई चीज़ आना। पार्टिसिपेट हिस्सा लेना, टेक पार्ट और be involved in it, permission इजाज़त और फार्मूला कॉन्सेंट। प्रिपरेशन तैयारी, the process of preparing of being prepared. Quitter quit करना, छोड़ देना, someone who gives up too easily किसी भी चीज़ को दरमियान में ही छोड़ देना, क्विट कर जाना। रेस दौड़, a contest of speeding in running, a contest of speed in running भागने में कौन पहले निकल जाएगा। सेंस समझ, एन अवेयरनेस और an ability to make judgement regarding some specific thing किसी भी चीज़ के हवाले से। Sportsmanship खुश दिली यानी किसी मामले को खुश दिली से, माकूल पसंदी अच्छे तरीके से, यानी sportsmanship क्या होती है, अच्छा तरीका और माकूल पसंदी से कोई भी काम करना। Playing fair, sticking on rules and accepting defeat और शिकस्त को मानना without any feeling of bitterness, किसी भी तल्ख रवैये के बगैर।
स्ट्रिविंग, जद्दोजहद, स्ट्रगल, यील्ड, चीखना, शाउटिंग और और क्राइंग लाउडली। हम इसकी रीडिंग देखते हैं। रीडिंग में आज इस लेसन में क्या है? प्री रीडिंग, आपको कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं लेसन में। आप जितनी स्पोर्ट्स हैं उसमें से कुछ स्पोर्ट्स इंडोर और कुछ आउटडोर स्पोर्ट्स की पिक्चर्स हैं। Look at these pictures, can you identify the sports items? क्या ये आप स्पोर्ट्स आइटम बता सकते हैं क्या? Which game these sports item relate to? <clears throat> सबसे पहले आपका जो शटल कॉक और रैकेट है, ये देखिए सबसे पहली पिक्चर आपकी शटल कॉक और रैकेट है और इसमें हम इससे क्या खेलते हैं, जिसको आप उर्दू में चिड़ी छिक्का कहते हैं, इंग्लिश में हम इसको बैडमिंटन कहते हैं, बैडमिंटन। नंबर टू पिक्चर में आपकी हॉकी स्टिक और बॉल्स है, इससे हॉकी खेली जाती है। पिक्चर नंबर थ्री देखिए, बॉल, बैट और विकेट्स, ये क्रिकेट खेलने के लिए सामान है। नेक्स्ट हमारी पिक्चर है, एक फुटबॉल पड़ा हुआ है और इसके पीछे एक गोल है, नेट लगा हुआ है। आ, इसको हम कहते हैं फुटबॉल और नेट। ये फुटबॉल है और ये नेट है, ये आपकी फुटबॉल गेम के लिए है। अच्छा जी, उसके बाद ये टेनिस रैकेट है और ये टेनिस बॉल्स है। Tennis racket and tennis ball, ये टेनिस खेलने के लिए हैं। कैरम कै, कैरम बोर्ड, कैरम बोर्ड पे आप खेलते हैं कोई भी अपनी गेम जिसमें आप, इंडोर गेम है ये, आपको अंदाज़ा होगा। उसके बाद आपकी आ गई लूडो, ये लूडो का बोर्ड पड़ा हुआ है। उसके बाद ये आ गई बेसबॉल बैट, बेसबॉल का बैट है ये, और ये आपका बॉल है उसका। बेसबॉल का बैट जो है वो गोल सा होता है, दूर से एक प्लेयर ज़ोर से बॉल फेंकता है और वो डंडे से ही उसको हिट करता है। एंड पे गोल्फ क्लब एंड बॉल, ये गोल्फ की स्टिक है, इसको हम कहते हैं गोल्फ क्लब, और ये उसकी बॉल है। ये आपको पता ही है कैसे खेली जाती है, खुले इलाकों में खेली जाती है जहां आप उसको होल के अंदर अपनी गोल्फ स्टिक से डालते हैं। ये देख लीजिए इसकी एक बार पिक्चर्स आप। नेक्स्ट पेज पे आइए, रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं लेसन की। Teacher, do you know we are having sports week from Monday next. आपको पता है, टीचर उस्ताद ने कहा, उस्ताद आपको पता है कि अगले पीर से हम स्पोर्ट्स वीक शुरू कर रहे हैं। Are you making any preparation for it? क्या आपने इसकी, आप इसकी कोई तैयारी कर रहे हैं? स्टूडेंट्स, तलबा, यस सर, जी जनाब, we are participating in different games, हम मुख्तलिफ गेम्स में हिस्सा ले रहे हैं। टीचर, दैट्स वेरी गुड, उस्ताद ये बहुत अच्छा है। Which game are you participating in? आप लोग, आप किस किन गेम्स में हिस्सा ले रहे हैं? Riyaz, sir I play badminton, जनाब मैं बैडमिंटन खेलूँगा। Qasim, sir I participate in race, Qasim ने कहा जनाब मैं रेस में हिस्सा लूँगा। Jamal, I take part in a volleyball match, और जमाल ने कहा कि मैं हिस्सा लूँगा वॉलीबॉल के मैच में। टीचर, दैट्स अ नाइस, ये बहुत अच्छा है। Before we finalize the selection of players, इससे पहले कि हम तमाम खिलाड़ियों को मुंतखब कर लें, let me ask you a very important question, मुझे आप लोगों से एक बहुत अहम सवाल पूछना है। डू यू रिमेंबर, क्या आप लोगों को पता है या मालूम है या आप लोगों की यादाश्त में है, व्हाट sportsmanship इज़, कि sportsmanship यानी माकूलियत पसंदी जिसकी हमने उर्दू की थी, कि sportsmanship क्या चीज़ है? स्टूडेंट, यस सर, जी जनाब। टीचर, ओके ठीक है, raise your hands and tell me about sportsmanship one by one. हाथ खड़े करें और बारी बारी मुझे sportsmanship के बारे में बताएं। Faheem, sir it means don't cheat. Sir sportsman spirit का मतलब है कि धोखा मत दें, यानी वो एक इसकी uh, जो इसकी एक चीज़ है उसके अंदर जो स्पोर्ट्स मैन के अंदर होनी चाहिए, उसको बता रहे हैं कि sportsmanship क्या चीज़ है, कि आप धोखा मत दें। Qasim, it's also mean means don't cry when you lose, और जब इसका ये मतलब भी है कि जब आप हार जाएं तो रोए मत। Jamal, it also about not yelling at your teammates when they make a mistake. इसका ये मतलब भी है कि आप अपने खिलाड़ियों के ऊपर, अपने साथी खिलाड़ियों के ऊपर मत चिल्लाएं जब उनसे कुछ गलत हो। Ahmed, I think it means don't be a quitter. Quit करना, क्विटर। इसका ये, उसने कहा मेरा ख्याल है कि इसका ये मतलब भी है कि आप गेम को दरमियान में से छोड़ें मत।
Teacher, yes you all are right, आप सब लोग ठीक हैं। Sportsmanship इंक्लूड्स, इसके अलावा sportsmanship में क्या होता है, क्या शामिल है? रिस्पेक्ट फॉर द गेम, जो गेम आप खेल रहे हैं उसकी इज्जत करें, द प्लेयर्स, प्लेयर्स की करें, द रूल्स, उन रूल्स की करें जो उसके लिए बनाए गए हैं, एंड द ऑफिशियल्स, और उसके ऑफिशियल्स की, यानी उसके सरकारी सरकारी ओहदेदारों की। It's also about being the best you can be, और ये इसलिए है कि आप उसमें बेहतरीन बन सकें, and about knowing how to win or lose, और ये जानना ज़रूरी है इसमें कि आपको कैसे हारना और जीतना है। अब आपके पास यहाँ क्वेश्चन है, what is your idea of sportsmanship? यही उसका आंसर है। Sportsmanship includes respect for the game, the players, the rules and the officials. It's also about being the best you can be and about knowing how to win or lose. ये इस क्वेश्चन का यही आंसर है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ज़रा तसल्ली से एक बार आपने ज़रूर देखना है। Jameel, sir, were you ever afraid of losing? क्या आप कभी हारने से डरे थे? Teacher, no, we have to understand that it's about doing our best and and striving to improve ourself. Teacher ने उसको बताया कि नहीं, नो, हमें ये मालूम होना चाहिए, हम ये हमें ये जानना है कि हम अपनी बेहतरी के लिए और अपने आप को बेहतर बनाने के लिए ये सब कुछ करते हैं। Muneeb, sir, when I play with my brother and he tries to cheat me, Muneeb ने कहा कि जनाब, जब मैं अपने भाई के साथ खेलता हूँ और वो मुझे चीट करने की या मुझे मुझे धोखा देने की कोशिश करता है, my father is always my side, मेरे वालिद साहब हमेशा मेरी तरफ होते हैं। He says we should have a sense of fair play, वो कहते हैं कि हमें एक ईमानदार खेल खेलने का आ, समझ होनी चाहिए। Even when we are playing games at home, हत्ता कि जब हम अपने घर पे खेल रहे हों। टीचर, यू आर राइट, हाँ तुम ठीक हो Muneeb. Parents can play simple games with their children, parents अपने बच्चों के साथ सादी सी गेम खेल सकते हैं, खेलते हैं, खेलें, and nurture them to sense of fair play, और उनको सही ईमानदाराना गेम खेलने का आ, तरबियत देते हैं। Qasim, sir we have prepared a chart for sports week. Sir हमने स्पोर्ट्स वीक के लिए, यानी जो पूरा हफ्ता स्पोर्ट्स का है, उसका चार्ट तैयार किया है। चार्ट देखिए, अब चार्ट में क्या है, डेज हैं और ये इवेंट्स हैं। इवेंट्स कितने बजे से कितने बजे तक होने हैं और उसकी डेट क्या होगी, ये तमाम चीज़ें इसमें मेंशन हैं। Day Monday, match at 8:30 A M, badminton team A versus team B, यानी बैडमिंटन का मैच होगा सबसे पहले साढ़े आठ बजे और उसमें टीम ए बमुकाबला टीम बी होगी। उसके बाद match at 12:30 P M, दोपहर के वक्त जो सेकंड टाइम पे मैच होगा वो हॉकी का है, team E versus team F, team E बमुकाबला टीम एफ होगा। ट्यूसडे, मंडे के बाद Tuesday volleyball team A versus team D, यानी टीम ए बमुकाबला टीम डी, इसका टाइम वही है। और उसके बाद फुटबॉल का मैच सेकंड टाइम पे साढ़े बारह बजे, team E versus team G. Wednesday cricket team A versus team C, volleyball team F versus team G. Thursday hockey team B versus team C, ये वी एस वर्सेस बमुकाबला। Tug of war team F versus team H. Friday 100 metre race, 12:30 पे cricket, cricket team G versus team H. Saturday football team C versus team D. Badminton साढ़े बारह बजे टाइम बताया हुआ है आपको, और time team E versus team H. Teacher, good sports week, बहुत अच्छा स्पोर्ट्स का हफ्ता है। Good sports mean week mean, अच्छे स्पोर्ट्स के हफ्ते का मतलब है टू शो sportsmanship, कि आप उसमें अच्छी माकूलियत पसंदी दिखाएं। स्टूडेंट्स, यस सर, स्टूडेंट्स ने जवाब दिया जी सर या जी जनाब। अच्छा जी, वोकेबलरी देखिए, वोकेबलरी इसकी क्या है। Differentiate between indoor and outdoor games. Indoor और आउटडोर गेम्स को अलग अलग करें। Write them in proper column. Hockey, scrabble, polo, chess, volleyball, table tennis, carrom board, hurdle race, basketball, ludo, cricket, relay race, swimming और हाई जंप। अब इसमें से इंडोर गेम्स कौन सी है? Scrabble, chess, table tennis.
कैरम बोर्ड, लूडो और स्विमिंग। स्विमिंग भी मोस्टली इंडोर होती है, उसके ऊपर छत बनाई हुई होती है जिस वक्त इसको जो क्लब्स में आपका स्विमिंग पूल होता है। नहर में तो ऐसा नहीं होता, नहर में छत नहीं होती, वहाँ आप खुला स्विमिंग कर सकते हैं। Outdoor games, hockey, polo, volleyball, hurdle race, basketball, cricket, high jump और रिले रेस, ये तमाम वो गेम्स हैं जो आपकी आउटडोर गेम्स होंगी। नाउ रीडिंग फॉर कॉम्प्रिहेंशन, आपको एक छोटा सा स्केच दिया हुआ है sportsmanship में किस चीज़ की ज़रूरत होती है। Respect for games, rules and players. Sportsmanship means respect for games, rules and players. इसका आपने खुद आंसर देना है और इस आंसर में समराइज़ करना है what is the meaning of sportsmanship. ये देखिए, ये आपके लिए एक छोटा सा मैंने लिखा था। A sportsmanship includes respect for the game, players, rules and officials. It is also about the best you can and about knowing how to win or lose. ये वही लास्ट पैराग्राफ है जो हमारे लेसन के उसमें दिया हुआ है। Answer the following question. Answer the following question में आपके पास क्वेश्चन नंबर वन है, what is meant by sportsmanship. Same तकरीबन इसका भी वही आंसर है जो आपको दिया हुआ है, summarise the idea of sportsmanship. इसी का सेम ही तकरीबन आंसर है। Sportsmanship question number one B part का क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है, sportsmanship means to respect the game and the players. It also means to follow rules and the officials and respect the officials. Now question number two, why should we not cheat in games? Cheating, answer देखिए, cheating in the game may change the result and can and can make a loser the winner team or make the winner make the winner uh, of the loser, make them loser team. So it is not a good manner to cheat.
क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, why it is important to control your emotions when you lose. ये क्यों ज़रूरी है कि जब आप कोई मैच हार जाएं तो अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखें। It is important to control our emotions when we lose. This practice prepare us to face every difficulty of life. कि ये जो, ये वाली जो आपकी स्पिरिट है कि आप अपने इमोशंस को कंट्रोल रखें, आपको ज़िंदगी के बहुत से मामलात सिखाती है। Now question number four, games also teach us team work. How? Game हमें टीम वर्क सिखाती है कैसे? It is a group activity. ये ग्रुप एक्टिविटी है, गेम जो भी है वो एक ग्रुप एक्टिविटी होती है and a team work. In game we have to interact, हम एक दूसरे से राब्ता करते हैं एंड कोऑपरेट, और कोऑपरेट करते हैं with our team members, team members से हम अपने टीम के लोगों से कोऑपरेट करते हैं और उनसे इंटरेक्ट करते हैं। इस तरह ये हमें सिखाती है। लास्ट क्वेश्चन है आपका question number five, which game do you like the most? आपको कौन सी गेम बहुत पसंद है? वाई? ये क्वेश्चन आप खुद कीजिए क्योंकि ये आपकी चॉइस पे है। I like hockey because it is a outdoor game and I like to play in open air. Um, it gives me a proper exercise and it, uh, I can take open air oxygen और सन बाथ और जो भी आप इसमें लिखना चाहें, या आप इंडोर गेम पे लिखें I like to play indoor game like ludo और चेस और एक और गेम हमारे इसमें इंट्रोड्यूस करवाई गई थी। इसमें से आप देख लीजिए जो गेम आपको पसंद है और फिर इंडोर गेम के फ़वाइद लिख दीजिए कि I have a dust allergy so I don't like to go outside, कुछ भी आप लिख सकते हैं इसमें। नेक्स्ट आपका है fill in the blank column in the table. Fill in the blank columns in the table. आपको नेम दिया हुआ है, name of the game hockey, cricket, badminton, football, ludo और वॉलीबॉल। उसमें आपसे ये पूछा गया है कि ये इंडोर है या आउटडोर है। हॉकी आउटडोर है, क्रिकेट आउटडोर है, बैडमिंटन इंडोर है, फुटबॉल आउटडोर है, लूडो भी इंडोर है और वॉलीबॉल आपका आउटडोर है। फिर अगला आपसे पूछा गया है इनके, इनके ड्रेसेस क्या हैं। हॉकी में टी शर्ट्स एंड शॉर्ट्स हैं, निकरे और शर्टें हैं। क्रिकेट में टी शर्ट्स प्लस ट्राउजर्स हैं एंड ट्राउजर्स। बैडमिंटन में टी शर्ट्स और शॉर्ट्स हैं। फुटबॉल में टी शर्ट्स और शॉर्ट्स हैं। लूडो में नॉट स्पेसिफिक ड्रेस, कोई स्पेसिफिक ड्रेस नहीं है, आप खुद भी पहन सकते हैं। वॉलीबॉल में टी शर्ट्स एंड शॉर्ट्स हैं। इसी तरह स्पोर्ट्स आइटम इसमें कौन से यूज़ होते हैं जो हमने पहले, पहले सबसे क्वेश्चन में देखा था, hockey, hockey and ball, बैट एंड बॉल और विकेट साथ आप लिख सकते हैं। बैडमिंटन में रैकेट्स एंड शटल, फुटबॉल में फुटबॉल और वो नेट उसका चाहिए, गोल नेट, लूडो में लूडो चाहिए और वॉलीबॉल में आपको बॉल चाहिए। इसके अलावा नंबर ऑफ़ प्लेयर्स, किसी भी गेम में कितने प्लेयर्स होते हैं। आपकी हॉकी में 11 members in each team, cricket में 11 members in each team, badminton में टू से लेके फोर प्लेयर्स तक आप खेल सकते हैं, टू टू का भी मेंबरशिप वो बना सकते हैं और फोर प्लेयर खेल सकते हैं। यानी एक तरफ एक लड़का खड़ा हो गया, एक तरफ नेट के एक, तो दो हो गए, अगर दो दो खड़े हो जाएं तो चार हो जाएंगे। फुटबॉल 11 मेंबर्स, लूडो टू से फोर तक मेंबर्स खेल सकते हैं। अकेला तो लूडो नहीं खेली जाती ना, इसलिए या तो टू लोग होंगे या थ्री होंगे या फोर होंगे। वॉलीबॉल 11 प्लेयर्स होते हैं। नेक्स्ट हमारा ग्रामर पोर्शन स्टार्ट हो गया है। ग्रामर पोर्शन में हमने करने हैं nouns. Noun is a name of a person, place और थिंग। किसी भी चीज़, जगह और शख्स के नाम को हम नाउन कहते हैं। इसमें फिर दो कैटेगरीज आ जाती हैं, प्रॉपर नाउन और इम्प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन जो है वो किसी भी स्पेसिफिक जगह, स्पेसिफिक शख्स के नाम को हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। जैसे अगर आपका नाम है अहमद, लाहौर, फैसलाबाद, जड़ांवाला रोड, जड़ांवाला, तो ये सब के सब जो है प्रॉपर नाउन है। कायद आज़म हम मोस्टली नर्सरी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, Quaid Azam is a proper noun, Lahore is a proper noun. तो ये तमाम चीज़ें प्रॉपर नाउन है। लेकिन आज जो हम पढ़ने लगे हैं कि एक हमारे पास होता है कलेक्टिव नाउन, यानी आपके पास किसी भी चीज़ का नाम है लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। जैसे टीम, टीम में 11 प्लेयर्स भी हो सकते हैं। आर्मी, आर्मी में कितने हंड्रेड के करीब आपके सिपाही हो सकते हैं। फ्लीट, ये देखिए कश्तियों का एक बहुत बड़ा वो आ रहा है। हर्ड, जानवरों का हर्ड। कैटल्स, ये गायें बकरियां, गायें भैंसें, हर्ड जो है ये बकरियों और भेड़ों का है। बंच ऑफ बनाना है ये, यानी गुच्छा, बंच में ना गुच्छा। उसके बाद है क्राउड, क्राउड में ना रश, ये बहुत से लोगों, ये तमाम के तमाम crowd, bunch, cattle, herd, fleet, army, team, ये तमाम के तमाम क्या हैं, कलेक्टिव नाउन है। ये तमाम चीज़ों के नाम हैं, लेकिन ये चीज़ें क्या हैं, बहुत सारी चीज़ों का का मजमुआ है, इसलिए इसको हम कहते हैं कलेक्टिव नाउन्स।
अच्छा जी, अब हमारी ये कलेक्टिव नाउन्स के रेफरेंस से ही एक छोटी सी प्रैक्टिस है। Replace the underlined words with a suitable collective noun. A lot of people gathered on the beach. बहुत सारे लोग बीच पर, बीच कहते हैं दरिया के किनारे को, समंदर के किनारे को, उस पर जमा हो गए। A crowd, a lot of people की जगह a crowd gathered on the beach. Number two, the man look took, a man took his wife and children to the zoo. एक आदमी अपनी बीवी और बच्चों को जू लेकर गया, लेकिन इसको अगर हम वाइफ एंड चिल्ड्रन को ख़त्म करें तो वो फैमिली है। The man took his family to the zoo. इसके मीनिंग भी यही आते हैं फैमिली से कि वो अपने बीवी बच्चों को चिड़ियाघर लेके गया। The group of cows gazed on the hill. The cattle gazed on the hill. Group of cows ही होते हैं ना cattle. The captain led his group of players off the ground to the ground. The captain led his team to the ground. The children gave the chief guest a collection of flower. A collection of flower क्या होता है? Bouquet. The children gave the chief guest a bouquet. अच्छा, अब हमने देखना है कि हम कई किसी सेंटेंस में जब हम नाउन यूज़ करते हैं तो उसकी जगह पे नाउन की जगह हम he she it they use करते हैं तो उसको हम कहते हैं प्रोनाउन। ठीक है, नाउन और प्रोनाउन का जो आपस का एग्रीमेंट है उसके अंदर क्या चीज़ ज़रूरी है कि जो प्रोनाउन है वो नाउन के अकॉर्डिंगली हो। अगर वो मेल है तो उसका जो आप प्रोनाउन दे रहे हैं वो आपका प्रॉपर उसको रिप्रेजेंट कर रहा हो। नेक्स्ट हमारा है प्रोनाउन एंसीडेंट रिलेशनशिप, यानी नाउन और प्रोनाउन की जो आपस में रिलेशनशिप है। Noun is a name of a person और प्रोनाउन क्या है जो नाउन की जगह पे इस्तेमाल किया जाता है, ही she it दे, उन दोनों की आपस में रिलेशनशिप क्या है। ठीक है, antecedent, antecedent relationship, pronoun antecedent relationship. तो इसमें आपने देखना यह है कि जो आपका नाउन है उसके अकॉर्डिंगली ही आपका प्रोनाउन होना चाहिए। बॉयज़ के लिए आप ही यूज़ करते हैं, हिज यूज़ करते हैं, और गर्ल्स के लिए आप हर यूज़ करते हैं। ज़्यादा लोग हों तो दे, देयर, ऐसी ये ये वाली चीज़ आपने उसको एग्जैक्टली देखनी है। अच्छा, अब आप देखें कि जैसे यहाँ है A pronoun must agree with its antecedent in three ways, तीन तरीकों से। उसका जेंडर, पर्सन्स, नंबर। ठीक है, प्लूरल है तो प्लूरल लिखेंगे, जेंडर कौन सा है वो आप देख के लिखेंगे। ये हम प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आता जाएगा। Pronoun, the boy lost his ball, ये रेफरेंट है इसका his. The boy lost his ball. In the above sentence the noun boy is the antecedent of the pronoun his. Pronoun इसमें हिज है तो उसका एंटीसीडेंट किसका है? ये बॉय का। आपने वर्ड एंटीसीडेंट में नहीं फंसना, ये इन दोनों का आपस का रिलेशनशिप है, ये मुश्किल काम नहीं है। In the above sentence the noun boy is the antecedent of the pronoun his. अब read this paragraph, read these two paragraphs. हमने दो, दो पैराग्राफ्स की रीडिंग करनी है और हमने बताना है कि कौन सा पैराग्राफ ज़्यादा प्रॉपर कोऑर्डिनेशन में है नाउन और प्रोनाउन की। Paragraph one, Kaleem was the goalkeeper. Kaleem went down on Kaleem's knee. Kaleem got the hockey in Kaleem's hand and held the hockey strongly. Kaleem smiled behind Kaleem's helmet. अब इसमें जहाँ पर भी ही यूज़ किया जा सकता था या हिज यूज़ किया जा सकता था, उसकी जगह उन्होंने उसका नाम मुसलसल यूज़ किया है कलीम का, जो कि प्रॉपर नहीं है आपका एंटीसीडेंट नाउन और प्रोनाउन का। अब हम पैराग्राफ नंबर टू पढ़ते हैं। Kaleem was the goalkeeper. He want he went down on his knees. He got the hockey in his hands and held it strongly. He smiled behind his helmet. देखिए अब कलीम के साथ आ, आपने ही ही उसके बाद आपने हिज और हिज, ये आपके प्रोनाउन थे जो आपने उसकी जगह कलीम के साथ यूज़ किए। तो कलीम के एंटीसीडेंट क्या थे? ही और हिज। तो इसलिए जो हमारा पैराग्राफ नंबर टू है, अब आगे आपका एक क्वेश्चन उन्होंने पूछा है आपसे, which paragraph is more appropriate, why? कौन सा पैराग्राफ ज़्यादा अप्रोप्रिएट है और क्यों है? Paragraph two is more appropriate because it follows the correct pronoun antecedent agreement. Noun और प्रोनाउन का एक proper antecedent agreement paragraph B में है, इसलिए ये पैराग्राफ बी जो है वो ज़्यादा प्रॉपर है। अच्छा, अब आप देखिएगा हमने यहाँ पर इसको करेक्शन करनी है।
Join antecedent with the referent in each sentence, यानी जो एंटीसीडेंट आपका नाउन और प्रोनाउन का है उसको हमने आपस में मिलाना है। करेक्ट द रॉन्ग प्रोनाउन, कुछ सेंटेंसेस में प्रोनाउन रॉन्ग है उसको हमने ठीक करना है एंटीसीडेंट रिलेशनशिप के अकॉर्डिंगली। अब पहला क्वेश्चन हमारे लिए, पहला जो स्टेटमेंट है हमारे लिए उन्होंने किया है, the cat will sleep in its basket, बिल्ली अपनी टोकरी में सोएगी। कैट इट्स, ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट है। आगे है Samra is looking for his watch, Samra अपनी घड़ी देख रही है, तलाश कर रही है। अब समरा क्या है? लड़की है, या तो ये समर हो, अगर बॉय हो। समरा हमारे यहाँ मोस्टली नाम लड़कियों का है। Samra is looking for her watch. His is wrong for girl. Ali and Saad, number three, Ali and Saad have completed his work. Ali और साद अब दो लड़के हैं तो हिज एक के लिए यूज़ होता है, हम इसकी जगह यूज़ करेंगे complete their work. Ali and Saad have completed their work. Number four, I am sorry I lost your pen, I will bring me a new one tomorrow. अच्छा, I am sorry I will I I lost your pen, मेरे से तुम्हारा पेन गुम हो गया है और मैं नया पेन लाऊंगा। मी नहीं, you. I will bring you, मैं तुम्हें नया पेन ला के दूंगा, a new one tomorrow. Where is my bag, मेरा बैग कहाँ है? I can not find her, हर नहीं आएगा। Where is my bag, I can not find it, मैं इसे देख नहीं पा रहा या तलाश नहीं कर पा रहा या ये मुझे मिल नहीं रहा। नेक्स्ट देखिए, ग्रामर पोर्शन थोड़ा सा आ, फील होता है कि जैसे हमें नहीं आता लेकिन आ रहा होता है। अच्छा, अब हमने करना है फ्यूचर टेंस। फ्यूचर टेंस क्या होता है? वो टेंस, वो ज़माना, टेंस हम कहते हैं ज़माने को, वो ज़माना जिसमें हम आने वाले टाइम का आ, के बारे में बात करते हैं। यानी जैसे आपने मुझे बताना है कि मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनूंगा, ठीक है, या मैं आ, कल को बाज़ार जाऊंगा, कुछ भी वक्त जो आने वाला है उसके बारे में जब भी आप कोई बात करेंगे तो हम किस में करेंगे? फ्यूचर टेंस में। फ्यूचर टेंस में क्या वर्ड यूज़ करते हैं? Will. We often use the simple future tense to make a प्रिडिक्शन, यानी आप उसके बारे में एक प्रिडिक्शन दे रहे होते हैं, आप उसके बारे में एक आने वाले वक्त के बारे में जो बात बता रहे होते हैं वो यकीनी नहीं होती, उसके बारे में आप, अ, एक प्रिडिक्शन बता रहे होते हैं कि मैं आने वाले वक्त में ये होगा। We are saying what we think, हम कहते हैं जो हम सोचते हैं, will happen, कि ऐसे होगा। When we form the future with will, we use will, हम विल लिखते हैं और उसके साथ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगाते हैं। ठीक है, जैसे वर्ब क्या है? Verb is a word which shows action. Doing words are called verbs, जिसमें किसी काम को हम करते हैं, जंपिंग, प्लेइंग, राइटिंग, बॉलिंग, कोई भी ऐसा काम जिसमें कोई काम हो रहा होता है उसको हम वर्ब कहते हैं। तो वर्ब की हमने फर्स्ट फॉर्म लगानी है। जैसे वर्ब है ईट, अब हम खाने को ईट कहेंगे, लेकिन पास्ट में जब हम खाएंगे तो हम कहेंगे आई एट माई फूड, मैंने अपना खाना खाया था। लेकिन जब आप फ्यूचर की बात करेंगे तो आप कहेंगे I will eat my food, मैं अपना खाना खाऊंगा। तो अगर आप प्रेजेंट में कह रहे हैं I am eating my food, मैं अपना खाना खा रहा हूँ। अब आप देखिए, looking at this list of grade 4 students, ये ग्रेड 4 के स्टूडेंट्स की कुछ लिस्ट दी है। नेक्स्ट टू देयर नेम, अपने उनके नाम के आगे a list of prediction of what they will do when they grow up, कि जब वो बड़े हो जाएंगे तो वो क्या करेंगे। Ali pilot, Ali will be a pilot, Ali can be a pilot. Sana doctor, Sana will be a doctor. Hamid policeman, Hamid will become a policeman. Fatima work in hospital as nurse. Fatima will work in hospital as a nurse. Saqib accountant, Saqib, Saqib will be an accountant. Numan painter, Numan will be a painter. Fawad lawyer, Fawad practice as a lawyer, Fawad as a वकील अब काम करेगा। ये तमाम प्रिडिक्शंस हैं, लेकिन इसमें कोई, अ, यकीनी बात नहीं होती क्योंकि इसका फ्यूचर से ताल्लुक होता है। जो काम आपका हो गया होता है पास्ट, वो आपको पता होता है ये हो चुका है, और या जो प्रेजेंट इस वक्त हो रहा है वो आपको पता होता है। फ्यूचर हमेशा प्रिडिक्शन ही होती है। Ali will be a pilot. अच्छा, D, question number D. Now fill in the list given below using will to describe the wishes.
and dreams of grade four students, sorry grade six students. अगर ये वन जो है वी से पहले हो तो ये ग्रेड फोर स्टूडेंट्स होते हैं। अगर ये यहाँ फाइव आ गया, फाइव के बाद आप एक ऐड कर रहे हैं, सिक्स दो ऐड करेंगे लाइंस तो सेवन थ्री लाइंस ऐड करेंगे तो ये एट हो जाएगा। नाइन के लिए फिर एक्स और सॉरी नाइन के लिए फिर वन और एक्स और टेन के लिए simple X. Ali will be a pilot. Fatima will work in a hospital as a nurse. Hamid will become a policeman. Sana will be a doctor. ये प्रैक्टिस करने के लिए आपको दिया कि सेंटेंस आप खुद बनाएं। Saqib will become an accountant. Numan will be a painter. Fawad will practice as a lawyer. ये तमाम चीज़ें किसने क्या बनना है इसी लिस्ट में से हमने जो ऊपर दी हुई है बुक में वहीं से ली है, खुद से कुछ नहीं किया, खुद से सिर्फ हमने उसको। अच्छा जी, ये देखिए punctuation, punctuation, read these words, ये हमें वर्ड्स दिए में, read these words aloud and make sentences. Fill भरना, फील महसूस करना, फिट किसी चीज़ का फिट होना, फीट पाँव, शिप जहाज़, शीप भेड़, पिन कॉमन पिन जैसे होती है, पाइन ये पाइन ट्री होता है। तो इसको आपने सेंटेंसेस में यूज़ करना है। पहला आप देखिए फिल, आप अक्सर सेंटेंस बनाते हैं, अक्सर सेंटेंस अपनी कॉपीज पे लिखते हैं, fill in the blanks. Feel, I can feel your emotions, मैं तुम्हारी जो इमोशंस हैं उनको महसूस कर सकता हूँ। आप खुद कोई भी सेंटेंसेस बना सकते हैं। उसके बाद है आपका फिट और feet. Exercise keep us fit, exercise हमें फिट रखती है। Feet, my feet are swollen, मेरे पाँव सूजे हुए हैं। नेक्स्ट आपका है शिप और sheep. Ship, the ship is sailing on the sea, ship समंदर पर सेल कर रही है, तैर रही है। Sheep, sheep is a beautiful animal, sheep एक बड़ा खूबसूरत सा जानवर है। Pin, Pin, see a pin and pick it up. इस एक पिन देखो और उसको उठाओ। Pine, I like pine trees, मुझे पाइन ट्रीज अच्छे लगते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट आपकी राइटिंग स्किल्स हैं। इसमें हमने सेंटेंसेस को चेंज करना है नेगेटिव में और इंट्रोगेटिव में। नेगेटिव सेंटेंसेस क्या होते हैं जिसमें हम नॉट यूज़ करते हैं, और इंट्रोगेटिव के सेंटेंसेस वो होते हैं जिसमें हम क्वेश्चन बना देते हैं उसी सेंटेंस का। Change the following sentences into negative and interrogative. Number one, I will go to the market today. इसका नेगेटिव सेंटेंस देखिए, I will not go to the market today. कुछ भी नहीं किया, विल के साथ नॉट का इजाफा कर दिया है। आगे देखें, you, you will play hockey, you will not play hockey. She will complete her work, she will not complete her work. They will reach Lahore tomorrow, they will not reach Lahore tomorrow. Number fifth है, the wet shirt will dry in the sun, the wet shirt will not dry in the sun. ये हैं आपके तमाम के तमाम नेगेटिव सेंटेंसेस। अब हमने इन्हीं सेंटेंसेस को इंट्रोगेटिव में लाना है, तो हमारे जो विल के सेंटेंसेस हैं इन तमाम को जब हम इंट्रोगेटिव में लाएंगे तो विल को हम स्टार्ट में ले आएंगे लेस, अ, सेंटेंस के। देखिए नंबर वन का, will I go to the market today, क्या मैं आज मार्केट जाऊंगी। Will you play hockey, क्या तुम हॉकी खेलोगे। Will she complete her work, क्या वो अपना काम मुकम्मल करेगी। Will they reach Lahore tomorrow, क्या वो आज लाहौर पहुंचेंगे। Will the wet shirt dry in the sun, क्या गीली शर्ट सूरज में सूखेगी। विल को तमाम जितने भी सेंटेंसेस हैं सब विल हम बाहर ले आए और सेम सेंटेंस को फुल स्टॉप से नहीं ख़त्म किया, क्वेश्चन मार्क से ख़त्म किया, तो वो आपका क्वेश्चन सेंटेंस बन गया। क्वेश्चन सेंटेंस में आप सेंटेंस क्वेश्चन मार्क पे एंड करते हैं। अच्छा, अब आपकी है राइटिंग स्किल्स में पैराग्राफ राइटिंग। पैराग्राफ राइटिंग का वही आप उसका फॉर्मेट ले लीजिए, हर फॉर्मेट के तीन तीन सेंटेंसेस, चार चार सेंटेंसेस कलेक्ट कीजिए। आपने write an essay of sixty to seventy words on my favourite game. सबसे पहले आप सोचिए कि आपकी फेवरेट गेम कौन सी है, उसका नाम लिखें।
फिर ये देखें, what is your favourite game, describe the game, वो गेम कैसे खेली जाती है, and how it is played. ये सिर्फ तीन सेंटेंसेस आपने लिखने हैं। उसके बाद उसकी पहले पैराग्राफ में ये एक पैराग्राफ ख़त्म हो गया, फिर आप उसका बॉडी का पहला पैराग्राफ लिखेंगे, उसके रूल्स क्या हैं और someone could learn how to play it. या आप नेट से भी देख सकते हैं, किसी एक गेम को चुन लीजिए और उसके ये इसके मुताबिक उसके वो तीन तीन सेंटेंस कलेक्ट करते जाएं। ड्यूरेशन ऑफ द गेम क्या है, कितने प्लेयर्स खेलते हैं उसमें, और प्रैक्टिसिंग इन द गेम, आप प्लेयर्स की क्या उसमें प्रैक्टिस है कि कितने नंबर होते हैं और किस तरह खेला जाता है। एंड पे आप किसी भी चीज़ का कंक्लूजन देते हैं। How is the game good for you, आपके लिए गेम कैसे अच्छी है, फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ के लिए। अच्छा जी, what good things do you learn from your favourite game, आप अपनी इस फेवरेट गेम से क्या चीज़ लर्न करते हैं, क्या सीखते हैं। ये एक एक सेंटेंसेस के बारे में आप तलाश कीजिए, ढूंढिए और आपका ये पैराग्राफ कंप्लीट हो जाएगा। अब हम अपना देखते हैं ओरल कम्युनिकेशन स्किल, सिर्फ ये एक रीडिंग के लिए है। Tahir, how do you spend your Sunday Aamir? Tahir ने सवाल किया है कि आमिर तुम अपना संडे, इतवार का दिन कैसे गुजारते हो? आमिर, वेल ठीक, ऑन संडे, संडे के दिन I wake up around eight, मैं तकरीबन आठ बजे उठता हूँ in the morning. Then I do my homework, फिर मैं अपना घर का काम करता हूँ, and go to the playground, और खेलने के मैदान में चला जाता हूँ। ताहिर, रियली, वाकई, which game do you play, तुम कौन सा खेल खेलते हो? Aamir, I play different games like hockey, football and cricket. मुझे मुख्तलिफ गेम खेलता हूँ मैं, हॉकी, फुटबॉल और cricket. Tahir, do you also play any indoor game, क्या तुम कोई इंडोर गेम भी खेलते हो घर के अंदर, यानी डोर के अंदर रहने वाली? Aamir, yes, when it is rain, when it rains, जब बारिश हो रही होती है, I don't play outdoor games, मैं बाहर की गेम्स, जाने वाली गेम्स नहीं खेलता। देन आई प्ले बैडमिंटन और carrom board with my sister, फिर मैं घर के अंदर ही यानी अपनी बहन के साथ कैरम बोर्ड और बैडमिंटन खेल लेता हूँ। Really which game do you play, वाकई ये इस यहाँ से लिया गया, really which game do you play. I play different games like hockey, football and cricket. ये आई प्ले यानी आपको बताया गया है कि ये है आपके आमिर साहब और ये हैं आपके ताहिर साहब।
आपकी ये लेसन कंप्लीट हो गई है। बड़ी इंटरेस्टिंग सी लेसन है। इसकी ग्लॉसरी के जितने वर्ड्स हमने पढ़े हैं इनको आप देखिए और तमाम के तमाम वर्ड्स को अपने सेंटेंसेस में यूज़ कीजिए ताकि आपकी यादाश्त में, आपकी उसमें मेंटल डिक्शनरी में ये थोड़े से सेव हो जाएंगे। अगर आप इसके सेंटेंसेस बनाएंगे तो आपको लाइफ में ये बहुत अच्छा पे करेंगे। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।